देश में दिल के मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। ऐसे में नकली दवा कारोबार ने और भी मुश्किलें बढ़ा दी है। नकली दवा का कारोबार देश में दिनों दिन बढ़ रहा है। इन दवाओं की पैकिंग भी असली से हूबहू मिल रही है। ऐसे में आमजन ओरिजिनल और डुप्लीकेट दवा में भेद नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे में मरीजों को दी जा रही दवा बेअसर साबित हो रही है और धंधेबाज ब्रांडेड कंपनियों के नाम से नकली दवा उतार कर करोड़ों का वारा न्यारा कर रहे हैं। अब दिल की नकली दवा को लेकर यूपी के खाद्य एवं औषधि विभाग ने अलर्ट जारी किया है। यूपी के ड्रग कंट्रोलर एके जैन ने 24 फरवरी को ड्रग की टीम को पत्र जारी किया है। यह पत्र अब जनपदों में भी पहुंच गया है। इसमें सभी जनपदों के औषधि निरीक्षक को दिल की नकली दवा बिक्री पर निगरानी रखने का आदेश जारी किया गया है। पत्र के मुताबिक एक बड़ी दवा कंपनी की ब्रांडेड दवा क्लोपीटेप का नकली कारोबार किया जा रहा है।
ये हमारे देश में बढ़ता ही जा रहा है और सबसे दुख की बात यह है, चिंता की बात यह है कि यंग लोगों में भी हार्ट अटैक होते जा रहा है। 20 साल, 25 साल, 30 साल के बच्चों में भी हार्ट अटैक हो रहा है। तो हमें इससे बचना है। इससे बचने के लिए इसके लक्षण क्या है? सीने में दर्द होना, अचानक से पसीना आ जाना, या वो दर्द बाएं कंधे की तरफ जाना या सांस फूलना, अगर ये लक्षण होते हैं तो आपको तुरंत अस्पताल जाना चाहिए। इसके रिस्क फैक्टर्स क्या हैं? स्मोकिंग करना यंग बच्चों में क्यों हो रहा है? क्योंकि धूम्रपान का जो नशा है वो लोग नहीं छोड़ रहे हैं, वो बढ़ रहा है, तो हमें उसको कम करना है लोगों से। इसके अलावा फिजिकली एक्टिव नहीं है, कसरत नहीं करते हैं, वॉक करने के लिए नहीं जाते हैं, इसकी वजह से भी हृदयघात के खतरे बढ़ रहे हैं। और आजकल की यंग जनरेशन में नया नशा भी आ गया है जिसे कहते हैं जंक फूड खाने का नशा। तो लोगों को पिज़्ज़ा बर्गर से इतना प्यार है कि वो घर का अच्छा खाना, हेल्दी फूड खाना पसंद नहीं करते हैं। तो इसलिए हम अपनी जीवन शैली में बदलाव करें, रोज रेगुलर वॉक के लिए जाएं, घी तेल की मात्रा कम रखें, जंक फूड का नशा बिल्कुल अपने उससे हटा दें, धूम्रपान किसी भी रूप में ना करें। और जैसे दिल आपके लिए निरंतर धड़कते रहता है, पैदा होने से पहले से चल रहा है, अंतिम सांस तक आपका साथ देता है, आप उसको स्वस्थ रखने के लिए खुद निरंतर चलते रहें।
देश फार्मा उद्योग का हब बन चुका है। कोरोना काल में दुनिया ने भी इसका लोहा माना है। वहीं नकली दवा कारोबार लोगों की चिंता बढ़ा रहा है। यह न सिर्फ देश की छवि पर बट्टा लगा रहा है, बल्कि मरीजों की जान से भी खिलवाड़ कर रहा है। केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को एक पत्र भेजा है, उसमें दिल की नकली दवा बाजार में पहुंचने को लेकर अलर्ट जारी किया है। ऐसे में यूपी के भी ड्रग कंट्रोलर ने छापामारी के निर्देश दिए गए हैं। संदीप पांडे, ETV Bharat, लखनऊ।